Welcome back friends to our channel Pharma lectures. आज हम इसमें पढ़ेंगे medicinal chemistry का यूनिट 1 का जो हमारा थर्ड टॉपिक है physical physicochemical properties in relation to biological action. Means जो physical chemical properties होती है किसी भी ड्रग की, जब वो टिश्यू से या सेल से जब वो इंटरेक्ट करती है, रिएक्ट करती है, तो उसकी वहाँ पे क्या biological actions होती है, वो क्या एक्शंस जो है अपना शो करती है, तो आज हम उसके बारे में पढ़ेंगे। तो इसमें पहले हमें आपको बताते हैं कि जो physicochemical properties हो गई या स्टीरियोकेमिकल फीचर्स हो गए किसी भी ड्रग के, वो तब अफेक्ट करती है, तब उसका मतलब अफेक्शन शो होता है जब वो किसी भी ड्रग ट्रांसपोर्ट में अपना इंटरेक्शन जो है शो करती है एक साइड ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन से दूसरे साइड ऑफ एक्शन से। मतलब जब हम एडमिनिस्ट्रेशन देते हैं वहाँ से जब एक्शन करता है ड्रग के वहाँ तक जो आपका जो प्रोसेस होती है उस टाइम जो इंटरेक्शन जो होता है, तो वहाँ पे वो बताती है कि जो आपकी क्या वो physicochemical properties जो है शो करेगी। इसमें मेन physicochemical properties जो होती है जो ड्रग के ड्रग एक्शन को अफेक्ट करती है वो आपकी पहली ionization होती है, दूसरी आपकी सॉल्युबिलिटी होती है, तीसरी आपकी पार्टीशन कोफिशिएंट होती है, फोर्थ आपकी हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है, फिफ्थ आपकी प्रोटीन बाइंडिंग होती है और सिक्स्थ आपकी चिलेशन होती है, सेवेंथ आपकी बायो आइसोस्टेरिज्म होती है एंड लास्ट वन जो होती है आपकी ऑप्टिकल और ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म होती है। ठीक, तो हम डेफिनेशन से अब पहले हम इसका शुरुआत करते हैं कि physicochemical properties का biological action में क्या मतलब रिलेशन क्या हो रहा है, क्या उस बताना क्या चाह रहा है। तो डेफिनेशन अगर हम देखें इसकी, तो जो एबिलिटी होती है किसी भी केमिकल कंपाउंड की, जब वो जब हम उसको देते हैं किसी फार्माकोलॉजिकल या थेरेपेटिक इफेक्ट के लिए, तब वो इन्फ्लुएंस करती है बहुत से फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टीज से वो इन्फ्लुएंस होती है उस केमिकल सब्सटेंस के, और जो बायोमोलिक्यूल्स होते हैं जो उससे इंटरेक्ट करते हैं। मीन्स जिस बायोमोलिक्यूल्स, सेल, टिश्यू किसी से भी जब वो इंटरेक्ट करती है कि मान लीजिए अगर ये आपकी ड्रग है, ये आपकी बॉडी है, ठीक, ये आपकी बॉडी है, ठीक, और ये वाला हिस्सा जो है आपका, ये वाला हिस्सा जो है आपका इंटरेक्शन साइट है, मतलब यहाँ पे आपका टारगेट एरिया ये है। तो ये जब यहाँ पे जाएगी तो जो आपकी केमिकल प्रॉपर्टी, जो आपकी फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टीज़ शो करेगी इस एरिया के जो सेल होगा, इस एरिया का जो सेल होगा उससे जो शो करेगी वो आपकी बताएगी। ठीक है, तो फर्स्ट physicochemical properties जो है हमारी वो ionization है। ionization आप सबको पता है कि ionization मतलब आयनाइज्ड और अनआयनाइज्ड दो मॉलिक्यूल्स होंगे, एक मॉलिक्यूल आपका आयनाइज्ड होगा, मतलब एक आपका वीक, देखिए ionization में दो चीज़ होती है, वीक एसिड वीक बेस। तो आयनाइज्ड वाला क्या होता है, वीक एसिड होता है, और अनआयनाइज्ड वाला जो होता है वो वीक बेस होता है। ठीक है, तो जब ड्रग एक्स, जो आपका ड्रग है वो एक्सिस्ट किस में करेगा, आयनाइज्ड और अनआयनाइज्ड स्टेट में ही जो है वो आपका एक्सिस्ट करेगा। उसके बाद ionization क्या होती है, प्रोटोनेशन या डीप्रोटोनेशन, मतलब प्रोटोनेशन कर, करना जो आपने इलेवन ट्वेल्थ में भी पढ़ रखा होगा और इससे पहले के सेमेस्टर्स में भी पढ़ रखा है। उसके बाद जो आपका मेन चीज़ है कि ionization जो है किसी भी ड्रग का वो डिपेंड करता है उसके पीके या पीएच पे, ठीक है। उसके बाद एक सबसे बढ़िया पॉइंट है आपका कि जो रेट ऑफ ड्रग एब्जॉर्प्शन होता है, मतलब अगर आपका ये ड्रग जो है, ये आपका मान लीजिए ये ड्रग है, ठीक, इसका जो रेट ऑफ एब्जॉर्प्शन होगा वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किसके होगा, कंसंट्रेशन ऑफ द ड्रग के एब्जॉर्बेबल फॉर्म में। मतलब अगर आपका, आपका अगर ये एब्जॉर्बेबल फॉर्म हुआ, ठीक, तो इसका जो कंसंट्रेशन होगा, इसका जो कंसंट्रेशन होगा इसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा, लेकिन जो साइट होगा एब्जॉर्प्शन की उसके प्रोपोर्शनल नहीं होता, उसको नहीं लिया जाता है, उसके कंसंट्रेशन को नहीं माना जाता है, ठीक है। उसके बाद लॉरी और ब्रॉन्स्टेड लॉ आपने पहले ही पढ़ रखा है बहुत बार, तभी भी एक बार बता देता हूँ कि हमने एक एसिड ले लिया, उसका हमने जब वाटर के साथ रिएक्ट कराया तो हाइड्रोनियम आयन और ए निगेटिव दिया जो कि हमारा कंजुगेट बेस हो जाता है। उसके बाद हमने एक बेस लिया, उसका हाइड्रो एच टू ओ के संग जब रिएक्ट कराया तो वो बी एच पॉजिटिव एक कंपाउंड बना लेता है और ओ एच निगेटिव बना लेता है जो कि आपका कंजुगेट एसिड हो जाता है। जो ये फिजियोकेमिकल पैरामीटर होते हैं पी के ए, जो कि मेजरमेंट किया जाता है, यूज किया जाता है कि डिटरमाइन कर सके कि जो एसिड बेस रिएक्शन है, जो हम रिएक्शन करा रहे हैं ionization की, वो कंप्लीट हो रही है कि नहीं हो रही है, मतलब वो सब्सटेंस को पूरा कंप्लीट कर रही है कि नहीं कर रही है, ठीक। उसके बाद आपको इसका इक्वेशन पता ही है, यहाँ पे शो भी हो रहा है कि के इक्विवेलेंट इक्वल टू हो गया जो प्रोडक्ट ऑफ कंपाउंड, कंपाउंड हो गया वो अपॉन रिएक्टेंट साइड का जो कंपाउंड होता है। उसके बाद वाटर जो होता है वो ज़्यादा अमाउंट में होता है, इसलिए उसको कांस्टेंट की तरह ट्रीट कर लेते हैं और इक्वेशन को कुछ इस तरह भी लिखा जाता है कि के इक्वल टू कंजुगेट एसिड और कंजुगेट बेस अपॉन एसिड और P K equal to minus log K A. जब हम इसको एंटी लॉग की साइड में ले जाते हैं तब हमारे ये आंसर भी निकलता है। और हेंडरसन हैसलबैच इक्वेशन के अकॉर्डिंग आपका P K plus log conjugate base upon acid होता है, ये भी आपका एक इक्वेशन निकलता है जो कि हेंडरसन हैसलबैच का होता है, ठीक है। ये सब आपने पहले ही पढ़ रखा है इसलिए मैं इसको इतना डीप में नहीं पढ़ा रहा। जब एक एसिड और बेस 50% आयनाइज्ड हो तब पीएच जो होता है वो पीकेए के इक्वल होता है। एग्जाम्पल में आपका इंडोमिथासिन होगा, इंडोमिथासिन का यहाँ पे एग्जाम्पल मैंने दे रखा है। अब इसके मेन आ जाते हैं इंपॉर्टेंस पे, क्योंकि एग्जाम में इसका इंपॉर्टेंस जो है, इन सब के इंपॉर्टेंस पूछे जाते हैं। तो पीके वैल्यू किसी भी ड्रग की हेल्पफुल होती है फार्मास्यूटिकल इन्फॉर्मेशन को, इन्फॉर्मेशन के लिए। अगर हम कुछ भी ड्रग दे रहे हैं, कुछ भी हम कर रहे हैं कंपाउंड, तो उसका हम पीके वैल्यू चेक करेंगे, उसकी पीके वैल्यू कितनी है। उसके बाद जो पीएच होता है फॉर्मुलेशन के लिए हम उसको एडजस्ट करते हैं कि मैक्सिमम सॉल्युबिलिटी का वाटर में या नॉन पोलर मीडियम में उसकी पीएच कितनी है। उसके बाद जो फॉर्मेशन होती है ओरल डोसेस फॉर्म में, जैसे कि इंडोमिथासिन हो गया, हम उसमें देखते हैं उसकी पीएच इक्वल है पी के ए की कि नहीं है। उसके बाद ड्रग ट्रांसपोर्ट और डिस्ट्रीब्यूशन में भी इसका इन्फ्लुएंस्ड होता है पी के ए वैल्यू से। और एब्जॉर्प्शन जो होती है ड्रग की जी I T tract में वो भी अफेक्ट की अफेक्ट होती है पी के ऑफ ड्रग से, जो ड्रग की पी के होती है उससे भी वो अफेक्ट कर जाती है। उसके बाद इंपॉर्टेंट एक नोट मतलब एक फॉर्मूला होता है कि जो 100% ionization निकालने का होता है, मतलब 100% क्या मतलब ionization परसेंटेज निकालने का, कि percentage ionization equal to hundred upon one plus ten raise to power P K A minus P H. आप इसमें फॉर्मूला रख देंगे तो अगर जैसा आपके पास एक ड्रग दे रखी है कि ये इतना परसेंट आयनाइज है, मान लीजिए अगर आपके पास एक ड्रग है वो 90% आयनाइज, आयनाइज्ड है तो उसका ionization परसेंटेज कितना होगा आपको ये कैलकुलेट करना होगा, तो आपको ये पता चल जाएगा। उस केस में पी के ए और पी एच आपको दिया होता है, ये वैसे जनरली नहीं पूछा जाता है, वह मतलब एक अगर कभी इंडस्ट्रीज़ में वो करोगे तो उसमें यूज हो जाते हैं। उसके बाद सॉल्युबिलिटी होता है कि सॉल्युबिलिटी किसी भी सब्सटेंस की। अब सॉल्युबिलिटी देखिए, मैं सबसे, मैं इसको जो लिखा है इसको, इसको तो मैं बताऊंगा ही, मैं सॉल्युबिलिटी आप सबको पता है कि हमने एक ड्रग लिया, मान लीजिए हमने पैरासीटामोल की एक टैबलेट ली, हमने उसको लिया, तो हम जिस हम लेंगे उसको तो हमें उसके लिए एक मीडियम चाहिए होगा, वाटर से लेंगे तो वाटर हमारा मीडियम हो गया, सॉल्वेंट हो गया, ड्रग हमारा सोल्यूट हो गया, तो वो जब हम लेंगे तो सोल्यूट सॉल्वेंट का इंटरेक्शन होगा, तो उसकी सॉल्युबिलिटी देखी जाएगी कि वो कितना सॉल्युबिलिटी है। क्योंकि देखिए बहुत से लोग क्या होते हैं, कुछ लोग क्या करते हैं, जो जैसे डिस्प्रिन की गोली हो गई, या जो आपकी ऐसी लोग जो कुछ गैस की गोली, कुछ ऐसी गोली होती है जिसको वो लोग पानी में डिजोल्व करते हैं कि पानी में डाल देते, वो पानी में डिजोल्व हो जाते हैं और उसको पीते, जो मतलब डायरेक्टली जो टैबलेट्स या टैबलेट को नहीं खा पाते वो ऐसा करते। तो उसमें ये देखते हैं कि जो अगर आपकी ड्रग जो है वो अगर सोल्यूबलाइज होने में टाइम ले रहा है तो मतलब आपका जो ड्रग है वो उसकी सॉल्युबिलिटी प्रॉपर नहीं है, मतलब वो ड्रग जो है वो आपका प्योर ड्रग नहीं है, उसमें आपका कंटामिनेंट मिला हुआ है, ठीक है। तो सॉल्युबिलिटी में यही देखा जाता है कि जब वो हो रहा है तो वह पेट में जाने के बाद भी अगर हम डायरेक्ट टैबलेट लेते हैं तो पेट में जाने के बाद भी वो कितने देर में सॉल्युबलाइज्ड हो रहा है, थोड़ा टाइम लगेगा, पर ये देखते हैं कि हम कितना देर में वो सॉल्युबलाइज्ड हो रहा है। तो सॉल्युबिलिटी किसी भी सब्सटेंस के उसके टेम्परेचर पे डिफाइन होती है कि जो कंसंट्रेशन होता है डिजॉल्व सॉल्यूट का वो इक्विलिब्रियम होता है सॉलिड सॉल्यूट के कि नहीं, जो कंसंट्रेशन होता है सॉल्यूट का वो उसके इक्विवेलेंट सॉलिड स्टेट के सॉलिड सॉल्यूट के इक्विलिब्रियम होता है कि नहीं होता है। उसके बाद जो डिसोल्यूशन होता है ड्रग का वो डिपेंड करता है बहुत से फैक्टर्स पे कि उसका केमिकल कैसा है, मतलब अगर हमने जो पैरासीटामोल या डिस्प्रिन की जो टैबलेट ली उसमें केमिकल कौन कौन से मिले, उसका स्ट्रक्चर कैसा है, उसके पार्टिकल साइज कैसे, उसका सरफेस कैसा है, क्रिस्टल फॉर्म कैसा है, बहुत से जो सेवरल फैक्टर्स जो है मैंने बताया इनको देखा जाता है। उसके बाद सॉल्युबिलिटी जो होती है ड्रग की वो आपकी एक्सप्रेस की जाती है टर्म्स में। अगर हम टर्म्स में देखें कि अगर जैसे आपसे पूछ ले कि टर्म्स में कैसे आप एक्सप्रेस करेंगे, या जो पैकेट्स होते हैं उन पे टर्म्स में भी लिखे होते हैं, तो वो एफिनिटी और फिलिसिटी या रिपल्सन और फोबिसिटी के उस पे टर्म्स पे लिखे होते हैं। एक्वस सॉल्यूशन और ऑर्गेनिक सॉल्वेंट, या तो वो एक्वस सॉल्यूशन में लिखे होंगे या तो ऑर्गेनिक सॉल्वेंट के उसमें लिखे होंगे, ठीक। उसके बाद होता है पोलर नॉन आयनिक कंपाउंड जो कि फॉर्म करते हैं एच बॉन्ड्स को वाटर के साथ, और जो इसकी फंक्शनैलिटीज ग्रुप जो होती है जैसे कि ओ एच हो गया, एन एच हो गया, कार्बोनाइल ग्रुप हो गया, ये सब उनके ग्रुप होते हैं। नॉन पोलर कंपाउंड्स जो होते हैं वो लिपिड के संग इंटरेक्ट करते हैं हाइड्रोफोबिक बॉन्ड में और डिस्पर्स्ड हो जाते हैं। जो सॉल्युबिलिटी कैरेक्टरिस्टिक्स होती है ड्रग की वो आपकी चेंज होती है सिंपल डेरिवेटाइजेशन से। जैसे कि एग्जांपल ले लेते हैं, आपके पास एक ड्रग है मिथाइल प्रेडनिसोलोन एसीटेट जो कि वाटर सोल्यूबल है, मतलब आपने इसको वाटर में डाला, मतलब मान लीजिए अगर ये आपकी ड्रग है मिथाइल प्रेडनिसोलोन या इसका स्ट्रक्चर है थोड़ा वैसे होंगे, इसको आपने इस बीकर में डाला, ठीक, यहाँ पे आपका ये, यहाँ पे ये आपका पानी है, ये आपका पानी है यहाँ पे, और ये यहाँ पे क्या हो गया, डिज़ोल्व हो गया पूरा, मतलब कम्प्लीटली डिज़ोल्व हो गया, ठीक। और वहीं पे आपके पास एक ड्रग है मिथाइल प्रेडनिसोलोन सोडियम सक्सीनेट, यह आपका वो ड्रग है, ठीक, यह आपका बीकर हो गया, यहाँ आपने इसमें ड्रग जो है वो डाला, ये आपका पानी हो गया इसका, ठीक, जो मतलब पानी का जो मीडियम हो गया। उसके बाद ये क्या होगा, ये जो है सॉल्यूबल नहीं है, मतलब ऑन द अदर इट्स वाटर, ये भी वाटर सोल्यूबल है, लेकिन ये इसको हम ओरली और पेरेंटरली दोनों यूज वे में यूज़ कर सकते हैं, मतलब इसको हम ओरली भी यूज़ कर सकते हैं, इसको अगर हम पेरेंटरली करें इंजेक्शन फॉर्म में भी हम इसका यूज़ कर सकते हैं। अब इम्पोर्टेंस क्या है सॉल्युबिलिटी की? सॉल्युबिलिटी कॉन्सेप्ट जो है इम्पोर्टेंट होता है फार्मासिस्ट के लिए, क्योंकि जब भी हम कोई भी लिक्विड डोसेस फॉर्म प्रिपेयर कर रहे होते तो जो ड्रग होता है सॉल्यूशन में वो उससे पहले हम देखते हैं कि वो बॉडी में एब्जॉर्ब हो रहा है कि नहीं हो रहा है, और उसके बाद उसकी जो बायोलॉजिकल एक्टिविटी है एब्जॉर्ब होने के बाद वो शो कर रही है कि नहीं कर रही है। कि अगर मान लीजिए अगर आपका ये बॉडी में, ठीक, ये वाला जो एरिया है ये वाला जो आपका एरिया है, ठीक, यहाँ पे आपका ड्रग एब्जॉर्ब हो रहा है, तो यहाँ पे ये इस एरिया में आपका जो ड्रग है ये बायोलॉजिकल एक्टिविटी उस टारगेटेड साइट पे शो कर रही है कि नहीं कर रही है, हमें ये देखना होता है, ठीक। उसके बाद जो ड्रग होता है सॉल्यूशन में वो इंटरेक्ट हो रहा है रिसेप्टर के साथ कि नहीं हो रहा है, ठीक है। तो आज की हमारी वीडियो यहीं पे एंड होती है। आज हमने इसमें जो physicochemical properties में के दो दो पार्ट्स के बारे में पढ़ा, ionization और आपका दूसरा है सॉल्युबिलिटी। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको शेयर करना, लाइक करना, सब्सक्राइब करना। इसके आपको जो नोट्स है लिंक में डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, डायरेक्टली वहाँ पे जाके भी आप चाहे तो डाउनलोड कर सकते हैं, वहाँ से जाके आप नोट्स बना भी सकते हैं, क्योंकि मैंने ज़्यादा टाइम लगाया नहीं है नोट्स को दिखाने में, इसलिए आप नोट्स मुझे लग नहीं आप ज़्यादा जल्दी उतार पाएंगे। सो थैंक यू, और प्लीज़ कमेंट करिएगा और लाइक कर दीजिएगा। धन्यवाद आपका।